वूभाने वोवड के मश्यूर अभी नेपोटिसम का मुद्धा उच्छालत है वूभाने विश्य में 법ी 2.1 सब्猎ल आपोटिसम हनी ने और जालत है अभिनेत्री है और्मिला मादोटकर और्मिला मादोटकर ने अपनी नाराजगी जाहिर की और साथ की अपने दर्द को भी बया किया बताया कि कैसे आखिर वो पक्षपात यानि नेपोटिजम का शिकार हो गई और कैसे बॉलिवुड में नेपोटिजम का शिकार कई और अभिनीत्रिया होती है दरसल हाग में ही बॉलिवुड एक्षपात और नेपोटिजम के बारे में बात भी की एक्षपात और नेपोटिजम को ले करके अपनी नाराजगी जाहिए है बता दे कैप्षिन में एक्षिस ने लिखा कि एक शानदार ग्लैमरस करियर की शिखर पर सीधी साधी भूली भाली लड़की विद्या का किरदार निभाने वाली सत्या को 25 साल पूरे हो चुकी है लेकिन नहीं इसका अभिने से कोई लेना देला नहीं है इसलिए क्योंकि पुरस्ता नहीं नामांकन भी नहीं तो बैट जाओ और मुझसे पक्षपात और नेपोटिजम के बारे में बात मत करो बस यूँ ही कह रही हूँ एक इंट्रिव्यो के दोरान बताया गया था कि फिल्म में सबसे ज़्यादा महंगे कॉस्ट्यूम और मिला मांडोट करके थे खुद राम गोपाल वर्मा ने कहा था कि और मिला मांडोट कर ने सभी के कपड़ों की कीमत से दस गुना ज्यादा कीमती साड़ी पहनी थी वो भी सत्या के लिए और मिला की कॉस्ट्यूम को खुद मनीश मलूद्रा डिक डिजाइन किया था और मिला ने कई ग्लैमरिस भूमिकाओं में काम किया है उन्हों ये सत्या के साथ साथ वान और एक हसीना थी जैसी फिल्मों में काम किया है और वोड एक्ट्रिस काजूल की फिल्म कुछ-कुछ होता है भी सत्या के आसपास ही रिलीज होई थी कुछ-कुछ होता है नेक कई पुरुस्कार समारों भी अवार्ड्स दीती, फिल्म सत्या के रेलीस को हाल में ही 25 साल पूरे हो चुके हैं, राम गुपाल वर्मा द्वारा निर्देशत इस फिल्म में उर्मिला मालो कर मनुझ बाशवई, सौरफ शुकला और शैफाली शाह भी की नज़र आये थी, डिके ने इस फिल्म को पुरुस्कार भी नहीं मिला और साथ ही नामंतर भी नहीं हुआ, जिस पर उन्मिला ने अपना गुस्ता जाहिर किया है और पक्षपार की बात की है